Hello guys, I am Tamanna, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ Delhi Jama Masjid style chicken fry. जी हाँ गाइस, ये दिल्ली जैसा बिल्कुल जैसे कि दिल्ली में मिलता है ना चिकन फ्राई, बिल्कुल सेम वैसे ही जैसे कि हम लोग शादियों में जाते हैं या जब हम लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं तो जो हम लोगों को चिकन मिलता है ना, बस सेम वही रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ। हम लोग जब बाहर जाते हैं खाने के लिए तो वो लोग जो देते हैं चिकन वो कितना क्रिस्पी क्रिस्पी होता है ना, तो बस आज मैं वही बिल्कुल मेथड आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी कि किस टाइप से आप उसे बनाएं कि आपकी कोटिंग भी नहीं निकले और बिल्कुल क्रिस्पी हो वो। तो आइए देख लेते हैं कि हम लोग किस टाइप से इतना बढ़िया चिकन बना सकते हैं। पुरानी दिल्ली के बहुत मशहूर फ्राई चिकन की रेसिपी जिसे हम बनाने वाले हैं बिल्कुल ऑथेंटिक और ट्रेडिशनल तरीके के साथ में। यह ट्रेडिशनल तरीका बहुत ही बढ़िया होता है, बिल्कुल परफेक्ट फ्राई चिकन बन के रेडी होगा जिस तरीके से मैं शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है कि बस आप खाएंगे और आपको मज़ा आ जाएगी, आपको ऐसा लगेगा नहीं कि आप घर में बैठ के खा रहे हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है चिकन जो कि है 500 ग्राम। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके सारा वाटर इसका ड्रेन आउट कर दिया है और इसे मैं मैरिनेट कर रही हूँ। तो इसे हम लोग टू टू बार मैरिनेट करेंगे। तो फर्स्ट मैरिनेशन हम लोग जो इसको देने वाले हैं वो ये है कि इसमें मैं सबसे पहले ऐड कर रही हूँ नमक, और ये लिया है मैंने ग्रीन चिली का पेस्ट, हरी मिर्च का पेस्ट। तो बस आपको हरी मिर्च को पीस लेना है, अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। और ये लिया है मैंने लहसुन का पेस्ट। तो आप मेजरमेंट देखते रहिएगा कि कितना कितना मैंने लिया है। और ये लिया है मैंने अदरक, तो हाफ हाफ स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट हो गया और हाफ स्पून से भी कम हो गया हरी मिर्च का पेस्ट। और ये लिया है मैंने वन लेमन, तो ये वन लेमन का जूस हमें इसमें ऐड करना है। तो बस बढ़िया सा एक लेमन का जूस इसमें ऐड कर दें। तो ये है हमारा फर्स्ट मैरिनेशन। और नमक ना आपको बस इसमें वन टीस्पून ही ऐड करना है, या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो कोई बात नहीं। तो सारा लेमन जूस आपको इसमें अच्छे से ऐड कर देना है और फिर इसे ना बढ़िया सा आपको करना है मिक्स। और मिक्स करने के बाद में इसको आपको रख देना है। अगर मौसम ठंडा है, विंटर्स हैं तो रूम टेम्परेचर पे ही रख दें, और अगर गर्मियां हैं ना तो फिर आप इसे फ्रिज में रखें। तो अगर टाइम कम हो तो एक घंटे के लिए रख दें, और टाइम टाइम आपके पास में ज़्यादा है तो आप दो से तीन घंटे भी रख सकते हैं। जितना ज़्यादा आप बढ़िया इसे रखेंगे उतना ज़्यादा ही अच्छा रहेगा आपके लिए।
फर्स्ट मैरिनेशन करने का मतलब है कि चिकन का को जूसी और मोइस्ट बनाना, इसलिए हम लोग ये फर्स्ट मैरिनेशन इसे दे रहे हैं। तो ये बढ़िया सा मैंने इसे मिक्स कर लिया है। तो चलिए अभी इसे हम लोग कवर कर देते हैं और रख देते हैं एक घंटे के लिए। तो आप देख सकते हैं एक घंटा हो चुका है इसको मैरिनेट करे हुए। तो अभी इसमें हम लोग कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो मैं इसमें ले रही हूँ three table spoon corn flour. Corn flour नहीं होना तो आप इसकी जगह पे अरारोट भी ले सकते हैं, दोनों सेम वर्क करेंगे। और अभी मैं इसके साथ में ले रही हूँ ये धनिया पाउडर। तो बस ये देखिए मैंने वन स्पून ले लिया है इसमें धनिया पाउडर। और इसी के साथ में और भी कुछ स्पाइसेस इसके अंदर जाने वाले हैं, तो वो है ये बेसन। तो मैं इसमें ले रही हूँ टू टेबल स्पून बेसन, अच्छे से भर के फुल स्पून लेना है। तो जो मैं ये इंग्रेडिएंट दिखा रही हूँ ना आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ, इनमें से आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है गाइस। और अभी मैं ये ले रही हूँ रेड चिली पाउडर। तो आप ये माइंड में रखते हुए लीजिएगा कि इसमें हमने थोड़ा सा ना हाफ स्पून के करीब ग्रीन चिली का पेस्ट भी ऐड किया था। वैसे ये जो है ना ये थोड़ा सा क्रिस्पी ही अच्छा लगता है, थोड़ा सा स्पाइसी अच्छा लगता है। और अभी मैंने इसमें ऐड कर दिया है नमक। तो नमक भी माइंड में ये रखते हुए आपको ऐड करना है कि हमने इसके पहले भी फर्स्ट मैरिनेशन में भी नमक लिया था। और अभी मैं ये ले रही हूँ भुना ज़ीरा पाउडर। तो ये भी आपको ले लेना है वन टीस्पून। और वन टीस्पून आपको लेना है इसमें गरम मसाले का पाउडर। और ये ले रही हूँ मैं चाट मसाला। तो चाट मसाला ज़रूर ऐड करें, इससे ना टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। तो इस पर मैंने हाफ स्पून चाट मसाला भी ऐड कर दिया है। इन सभी स्पाइसेस को आप बढ़िया से मिक्स करें। और अभी मैं ये ले रही हूँ अजवाइन। तो अजवाइन आप देख रहे हैं ना, ये स्पून है, छोटा सा एक स्पून है, वो मैंने इस स्पून से लिया है। तो अजवाइन को थोड़ा सा हैंड से क्रश करके ही डालें। और अभी मैं ये ले रही हूँ काला नमक, इससे ना टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बस नमक को भी आपको याद करते हुए डालना है कि हमने नमक को ही तीसरी बार डाला है। और अभी मैं ये ले रही हूँ फूड कलर। फूड कलर लेना टोटली ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो ऐड करें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और अभी मैं ये ले ले रही हूँ कर्ड। अगर आपके पास में हंग कर्ड हो तो आप वो ले लें, अगर नहीं हो तो आपके पास में जो ईज़िली अवेलेबल हो मार्केट का या घर का जो भी हो, आपको वो इसमें कर्ड ले लेना है। तो ये दही मैंने जो लिया है ना, ये दही मैंने टू स्पून लिया है। अभी इसमें आपको कोई भी वाटर ऐड नहीं करना है। जो वाटर इसमें से हमारे चिकन ने रिलीज़ किया है ना, उसी वाटर के साथ हमें इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है।
कोई पानी बिल्कुल भी नहीं डालें आप इसमें गाइस, पानी डालने की आपको कोई नीड नहीं है। बस चिकन से जो वाटर रिलीज़ हुआ है उसी में आपको इसे बढ़िया सा मिक्स कर देना है। तो मिक्सिंग आप बहुत अच्छे से करें, इसमें जल्दबाजी मत करिएगा। और चिकन पे हमने जो कट के निशान लगाए थे ना, वो इसीलिए लगाए थे कि जिससे कि जब हम लोग ये मिक्स करेंगे ना इसमें अपने स्पाइसेस को, तो वो कट के निशान लगाने से वो स्पाइसेस उसके अंदर तक एब्जॉर्ब होते हैं, मसाले अंदर तक चले जाते हैं, जिससे जब हम खाएं तो हमारा चिकन हमें बढ़िया सा फ्लेवर दे, टेस्ट दे। और अभी मैंने ये लिया है एक कढ़ाई, कोई भी फ्राई पैन लें, कढ़ाई लें, और मैं उसमें ऐड कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। तो ऑयल आपको गाइस इतना लेना है कि हमारे जो चिकन के पीसेस हैं ना अच्छे से उसमें डिप हो जाएं, क्योंकि हम इसे करने वाले हैं डीप फ्राई। तो अभी आपको जब ऑयल जब तक अच्छे से गर्म नहीं हो जाए तब तक उसमें कुछ नहीं ऐड करना, क्योंकि हमने लिया है मस्टर्ड ऑयल ना, तो इसमें स्मेल आ जाती है अगर ये कच्ची कच्ची, अगर ये बढ़िया सा हीट नहीं हो गया। तो अभी ना ये बढ़िया परफेक्ट गर्म हो चुका है, इसमें से स्टीम निकल चुकी है। तो अभी इसमें हम एक एक करके अपने सारे पीसेस को इसमें ऐड करते जाएंगे। तो जो ये तेल है ना, अभी आप कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट नोट करते जाइए, जिससे कि हमारा जो इसमें मसाला है ना वो बाहर को निकलने नहीं पाए। तो आपको क्या करना है कि तेल को खूब अच्छे से गर्म करना है, और जब तेल खूब अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तो फिर आपको अपने सारे चिकन के पीसेस को उस पर ड्रॉप कर देना है। और जब ये अच्छे से फाइव से सिक्स मिनट तक एक साइड से हो जाएं तो फिर आपको इनकी साइडों को चेंज कर देना है, और दूसरी साइड से भी आपको पाँच से छः मिनट लगेंगे इन्हें बढ़िया सा फ्राई करने में। तो जब आप इनकी साइडों को चेंज करें ना तो उस स्टेज पे आपको फ्लेम को कर देना है लो। जब आप इस टाइप से करेंगे ना तो इसका जो मसाला है ना वो बिल्कुल भी हटेगी नहीं, इसकी कोटिंग बिल्कुल नहीं हटेगी। अक्सर ऐसा होता है ना कि जब हम घर में फ्राई करते हैं तो उसकी कोटिंग निकल जाती है, और जो हम लोग बाहर खाते हैं उसमें ऐसा नहीं होता। तो हम लोगों को प्रॉब्लम आती है कि ऐसा क्यों होता है, बाहर तो बहुत बढ़िया बनता है। तो अभी आप देख सकते हैं इसकी कोटिंग बिल्कुल भी नहीं निकली, सारी कोटिंग बढ़िया से इस पर परफेक्ट है। तो पाँच से सात मिनट तक आप इसे बढ़िया दूसरी साइड से भी फ्राई करें, जिससे अंदर तक ये कुक हो जाए। तो अभी आप देख रहे हैं ना मैंने फ्लेम को स्लो कर दिया है। अच्छा, अगर आपको ये एक्स्ट्रा क्रिस्पी करना है, एक्स्ट्रा क्रिस्पी आपको चाहिए तो फिर आप इसे डबल फ्राई करें। डबल फ्राई किस टाइप से करना है वो भी बता देती हूँ कि जैसे आपको चिकन को सब निकाल लेना है। जब चिकन ठंडा हो जाए, ऑयल भी ठंडा हो जाएगा, तो आपको वापस से फिर तेल को गर्म करना है और ये ठंडा हो चुका चिकन को फिर एकदम हाई फ्लेम पे इसको गैस को रखना है। जब तेल खूब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर आपको इसे फिर से फ्राई कर लेना है। तो जो हम लोग बाहर जाके रेस्टोरेंट में या बाहर खाते हैं ना, तो वो लोग कुछ इसी टाइप से गाइस बना करके देते हैं। वो लोग सब फ्राई करके रख लेते हैं और जब हम लोग जाते हैं ना तो वो लोग उसे वापस से फ्राई करके फिर देते हैं, तभी वो हम लोगों को एक्स्ट्रा क्रिस्पी लगता है। तो आप देख सकते हैं हमारा चिकन बन के रेडी हो गया, कितना बढ़िया, कितना डिलीशियस दिख रहा है ना।
तो बस इसी टाइप से आप भी बनाएं और बनाने के बाद में इसे गर्मा गर्म खाएं। और हाँ, ऊपर से ना इसके चाट मसाला डालना बिल्कुल नहीं भूलें और साथ में थोड़ी सी प्याज के लच्छे काट लें। और ये ग्रीन चटनी है, इसकी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए, नहीं देखा तो प्लीज़ चैनल को चेकआउट करें। और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताना बिल्कुल नहीं भूलें। और चाट मसाला इसके ऊपर स्प्रिंकल करना बिल्कुल नहीं भूलें। चाट मसाला डालने से ना टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी ये आप देख सकते हैं ना, बहुत मज़ेदार बन के रेडी हुई है। इसी चटनी के साथ प्याज के साथ खाइए, बस आपको मज़ा ही आ जाएगी। तो रेसिपी जैसी भी लगे, मज़ा आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो गाइज़ फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। Okay, if you like this video so please hit the subscribe button for more good videos. Okay guys, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Till then bye.